नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का JAY GOVIND OFFICIAL के यूट्यूब चैनल पर। साथियों, हमने तीन लेक्चर कर लिया और आज हमारा Computer Fundamental का चौथा दिन है। आज हम देखने वाले हैं types of computer. तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं कि computer कितने तरह का होता है, किस बेसिस पे उसको डिवाइड किया जाता है, ये सब कुछ आज हम देखेंगे, तो अंत तक जरूर बने रहें। और अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाके चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है classification of computer. और classification of computer में अगर हम बात करें तो तीन बेसिस पे हम computer का classification करते हैं। The first is on the basis of mechanism, second is on the basis of size and third is on the basis of purpose. ये तीन कैटेगरी होता है जिसमें हम अपने computer को क्लासीफाई करते हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं तो यहाँ पे classification का हम एक फ्लो डायग्राम देख लेते हैं कि किस तरीके से हमारा classification होता है और किसके अंदर में कौन सी कैटेगरी आती है, वो सारा हम फ्लो डायग्राम से समझेंगे। तो फर्स्ट हमारा जो है वो है basis of mechanism. Basis of mechanism की अगर बात करें तो हमारा फर्स्ट होता है analog computer, next is digital computer, next is hybrid computer. ये तीनों कैटेगरी जो है ये हमारे मैकेनिज्म के बेसिस पे डिवाइड किए जाते हैं। इसके बाद सेकंड कैटेगरी की बात करें तो सेकंड होता है हमारा बेसिस ऑफ साइज। और बेसिस ऑफ साइज की बात करें तो वहां पे हमारे पास आ जाते हैं micro computer, mini computer, mainframe computer and last super computer. ये चार कैटेगरी हमारे पास होते हैं साइज के आधार पर। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो हमारे पास होता है computer का पर्पस, यानी कि computer को हम किस पर्पस के लिए यूज कर रहे हैं। पर्पस के हिसाब से देखें तो हमारे पास फर्स्ट होता है general purpose computer and next one is special purpose computer. तो classification computer का कुछ इस तरीके से करते हैं जिसमें हमारे तीन classification होते हैं और तीनों के बेसिस पे हम अलग-अलग तरीके से computer का classification करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा है on the basis of mechanism. Mechanism के बेसिस पे अगर हम क्लासीफाई करें तो हमारे computer जो हैं वो थ्री कैटेगरीज में डिवाइड होते हैं। जैसा कि आपने अभी देखा, first is analog, second digital and hybrid computer. ये कुछ फ्यू एग्जांपल्स हैं, यहाँ पे पिक्चर्स दिए हैं कि हमारे ये तीनों कैटेगरी के computer किस तरीके के होते हैं। तो चलिए अब यहाँ से स्टार्ट करते हैं। वन बाय वन हम डीपली सारे कंप्यूटर्स को एक्सप्लेन करेंगे, समझेंगे कि कौन सा computer क्या होता है। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाकर प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको डेली मिलने वाले अपडेट्स मिलते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हमारा है मैकेनिज्म के अंदर में analog computer. अगर analog computer की बात की जाए तो ये कंटिन्यूअस डाटा पे वर्क करता है। In analog computer, data is represented as continuously varying voltage and operate essentially by measuring rather counting.
Next is, as the data is continuously variable, the result obtained are estimated and not exactly repeated. यानी analog computer की बात करें तो ये रिपीटेड इनपुट पे काम करता है, कंटिन्यूअस डेटा अगर इसको मिलेगा तभी आपको आउटपुट देगा, तो इसीलिए एक एस्टिमेटेड रिजल्ट ये हमें शो करता है, ना कि ये एग्जैक्ट वैल्यू शो करता है। analog computer कभी भी 100% एक्यूरेट रिजल्ट हमें नहीं देता है, इस चीज का ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट अगर बात करें तो ये मल्टीपल टास्क को परफॉर्म कर सकता है and also capable to work efficiently with the irrational numbers, और इरेशनल नंबर्स के साथ में भी आसानी से काम कर सकता है। जैसा कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये पॉइंट में भी हमें ला करके देता है। इसके बाद बात करें तो वोल्टेज, टेम्परेचर, प्रेशर, ये सब एनालॉग डिवाइसेस से ही हम मेजर करते हैं। जैसे गाड़ियों में आप देखते हैं स्पीडोमीटर लगा होता है, वोल्ट मीटर होता है, थर्मोमीटर होता है, तो ये सारे analog computer के ही एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट बात करते हैं, हमारे पास आता है digital computer. तो digital computer की अगर बात की जाए तो ये एक ऐसा मशीन है जो डिजिटल टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, जो न्यूमेरिकल डिजिट इंफॉर्मेशन को रिप्रेजेंट करता है। न्यूमेरिकल डिजिट की बात की जाए तो यहाँ पे बाइनरी नंबर्स की बात की जा रही है, जिसमें कि जीरो एंड वन दो ही डिजिट आते हैं। जीरो मतलब ऑफ होता है और वन का मतलब यहाँ पे ऑन होता है। तो इस दो नंबर्स पे हमारे digital computer जो है ये वर्क करते हैं। नेक्स्ट बात की जाए तो digital computer is represented as discrete unit of electrical pulse. The data is measured in quantities represented either the on और ऑफ स्टेट। अभी जो मैंने आपको बाइनरी डिजिट समझाया था ऑन और ऑफ, वो बाइनरी डिजिट को ही यहाँ पे बता रहा है कि बाइनरी नंबर सिस्टम पे digital computer हमारा वर्क करता है। इसलिए digital computer से जो भी हमें रिजल्ट मिलते हैं वो बिल्कुल एक्यूरेट होते हैं और हंड्रेड परसेंट करेक्ट होते हैं। नेक्स्ट बात की जाए तो virtually all the today's computer are based on digital computer. अगर एग्जाम्पल की बात की जाए तो आज हम जितने भी computer देखते हैं, हमारे आसपास जो भी computer है, हम मोबाइल फोन यूज करते हैं, लैपटॉप यूज करते हैं, हमारे घर में पर्सनल कंप्यूटर्स हैं, ये सारे digital computer के एग्जाम्पल्स हैं। इसके बाद नेक्स्ट की बात की जाए तो तीसरा कैटेगरी हमारे पास आता है hybrid computer. Hybrid computer की बात की जाए तो ये एनालॉग और डिजिटल दोनों के गुड फीचर्स के कॉम्बिनेशन से बना हुआ computer होता है और इसका स्पीड जो होता है वो analog computer के बराबर होता है और digital computer का एक्यूरेसी होता है। जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि analog computer का स्पीड फास्ट होता है क्योंकि वो कंटिन्यूअस डेटा पे वर्क करता है और digital computer एक्यूरेट रिजल्ट बताता है। तो hybrid computer जो होते हैं वो उस दोनों के गुड फीचर्स को कंबाइन करके बनाया जाता है। नेक्स्ट बात की जाए तो hybrid computer जो होता है ये एनालॉग फॉर्म में भी एक्सेप्ट करता है डेटा को और आउटपुट जो है वो डिजिटली हमें प्रोसेस करता है, या यूँ कहें तो ये डिजिटली आउटपुट इनपुट ले सकता है और आउटपुट को एनालॉग तरीके से भी दिखा सकता है, यानी कि ये दोनों तरीके से काम कर सकता है।
नेक्स्ट बात की जाए तो data is however process digitally. यहाँ पे जो डेटा है वो डिजिटली ही प्रोसेस होता है। Therefore, hybrid computer required analog to digital and digital to analog converter for output. तो इसीलिए hybrid computer का यूज हम एनालॉग से डिजिटल में या डिजिटल से एनालॉग में लाने के लिए कर सकते हैं। अगर hybrid computer की बात की जाए तो ये आप लोग हॉस्पिटल्स में भी देखते हैं या फिर बहुत अलग-अलग जगहों पे भी hybrid computer का यूज किया जाता है। अब हमारा फर्स्ट बेसिस खत्म होता है यहीं पे मैकेनिज्म, और यहाँ से सेकंड स्टार्ट होता है कि बाय साइज, यानी on the basis of size हम computer को कितने कैटेगरी में डिवाइड करते हैं। तो चलिए यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। तो ऑन द बेसिस ऑफ, यहाँ पे साइज कर लीजिएगा, on the basis of size computer are classified into three categories. Size के बेसिस पे देखा जाए तो computer को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया जाता है। The first one is micro, second is mini, third is mainframe and fourth is super computer. और ये कुछ एग्जांपल्स दिए हैं, यहाँ पे पिक्चर्स आपको दिख रहे हैं कि ये सारे हमारे जो है साइज के हिसाब से हमने इसे चेंज करके रखा है। अब नेक्स्ट बात की जाए, सबसे फर्स्ट है हमारा यहाँ पे माइक्रो computer क्या होता है। तो अगर माइक्रो computer की बात की जाए तो घरों में जो हम अपना पर्सनल computer यूज करते हैं या फिर अभी सबके पास स्मार्टफोन हुआ है, ये सारे माइक्रो computer में आते हैं। माइक्रो computer को जनरल पर्पस के लिए डिजाइन किया जाता है ताकि एक इंडिविजुअल उसको आसानी से यूज कर सके। इसके बाद बात की जाए तो micro computers are the computers which having a micro processor chip as its central processing unit. पिछले वीडियो में अगर आपको याद होगा तो मैंने फिफ्थ जनरेशन, फोर्थ जनरेशन में बताया था कि कंप्यूटर्स में माइक्रो प्रोसेसर चिप का यूज किया जाता था और उस माइक्रो प्रोसेसर चिप जो है वो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट के रूप में काम करते हैं हर माइक्रो computer के अंदर। नेक्स्ट बात की जाए तो ये 1970 में टेक्नोलॉजी एडवांस होने के साथ ही इसका ओरिजिनेट हुआ और माइक्रो computer हमारे पास 1970 से आ चुके हैं। नेक्स्ट बात की जाए तो फर्स्ट माइक्रो computer जो बना था वो 8 बिट प्रोसेसर का बना था। बिट जो होते हैं ये मेमोरी यूनिट होते हैं, वो आपको मेमोरी में मैं पढ़ा दूँगा कि बिट का मतलब क्या होता है, बाइट क्या होता है। अभी आप इतना समझे कि 8 बिट प्रोसेसर का जो हमारा फर्स्ट माइक्रो computer था वो बनकर तैयार हुआ था। इसके साथ ही design to use by individual where in the form of PC, work station और नोटबुक computer. जो भी माइक्रो computer है ये हम लोग घरों में यूज करते हैं, जैसे पीसी हो गया, हमारे वर्क स्टेशन हम अपने काम के जगहों पे इसका यूज करते हैं, नोटबुक computer हो गए, इसके अलावा भी computer हो गए जैसे कि स्मार्टफोन, टैबलेट, ये सारे माइक्रो computer के अंदर में आते हैं। और यहाँ पे बात की जाए तो माइक्रो computer हमारे बहुत ही छोटे साइज के होते हैं। एग्जाम्पल की बात की जाए तो लैपटॉप, डेस्कटॉप, पाम टॉप, ये सब कुछ एग्जाम्पल्स हैं।
They are suitable for personal work that may be making an assignment, watching movies or at office for office work. Personal computers जो होते हैं या फिर माइक्रो कंप्यूटर्स जो होते हैं, ये एक सुटेबल हमारे पर्सनल वर्क के लिए होते हैं। जैसे कि हमें कोई असाइनमेंट बनाना है, मूवी देखना है या फिर ऑफिस का कोई काम है, प्रेजेंटेशन बनाना है, तो इन सारे चीज़ों के लिए हम अपने माइक्रो computer का यूज़ करते हैं जो कि हमारे घरों में होता है। These are the few examples of micro computer. अब इसके बाद नेक्स्ट चलते हैं तो अगला कैटेगरी हमारे पास है मिनी computer. माइक्रो से थोड़ा सा ऊपर, माइक्रो से थोड़ा सा एडवांस और साइज में बड़ा, कॉस्टली, मतलब हर चीज में माइक्रो से ज्यादा, ये होता है मिनी computer. मिनी computer जो होते हैं ये मिनिमम साइज्ड computer होते हैं और इस computer में मोर देन टू या टू और मोर देन टू प्रोसेसर होते हैं, जो कि आपके माइक्रो computer में एक प्रोसेसर का यूज किया जाता है, उसी सेम प्रोसेसर को अगर हम डबल कर दें या उससे ज्यादा कर दें तो वो हमारे हो जाते हैं मिनी computer. मिनी computer को हम सर्वर के रूप में भी यूज करते हैं। अगर छोटे-छोटे ऑफिस में वर्क करना है, जैसे कि एक हमारे बॉस का computer हो गया और उनके दस क्लाइंट्स हैं, तो इन सभी को जोड़ने के लिए जो हम सर्वर बनाते हैं तो वो हमारे मिनी computer कहा जाता है। इसके बाद बात की जाए तो और ये सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट आप लोग कट कर लेंगे, ये माइक्रो computer के बारे में लिखा हुआ है, ये मिनी computer के बारे में नहीं है। नेक्स्ट बात की जाए यहाँ पे तो मिनी computer का ओरिजिनेट जो हुआ था वो 1960 में हुआ था। मिनी computer हमारे पास 1960 में ही आ चुके थे, और जबकि माइक्रो computer हमारे पास 1970 ईस्वी में आया था। इसके बाद नेक्स्ट बात की जाए तो 1970 आते आते जो हमारे मिनी computer थे इसके बीट को 8 से 12 बिट का बना दिया गया, क्योंकि आपने देखा था कि 1970 में जो हमारा माइक्रो computer था वो 8 बिट का था, तो मिनी computer हमारे उस समय 8 से 12 बिट के बनने स्टार्ट हो गए थे। Gradually the architecture requirement is grown to 16 to 32 bit, और धीरे धीरे ये जो 18 से 12 बिट का प्रोसेसर है वो आगे चल करके 16 से 32 बिट प्रोसेसर में चेंज हो गया। इसके बाद बात की जाए तो small mainframes that perform limited task. Mini computer को हम स्मॉल mainframe computer के नाम से भी जानते हैं, जो कि हमारे लिमिटेड टास्क को करने का काम करता है। ये mainframe computer से लेस एक्सपेंसिव होता है। अभी mainframe computer इसके बाद में पढ़ाऊंगा, उससे ये थोड़ा सा कम महंगा होता है। मिनी कंप्यूटर्स जो होते हैं इसे हम लोअर मेन फ्रेम भी कहते हैं। In the terms of processing capabilities, processing capabilities के रूप में देखा जाए तो ये एक तरह से लोअर मेन फ्रेम का काम करता है। Mini computers are used in institute. Mini computers का यूज हम इंस्टीट्यूट में करते हैं, साथ ही डिपार्टमेंट्स में करते हैं, और बहुत सारे अपने टास्क को कराने के लिए, जैसे बिलिंग हो गया, अकाउंटिंग हो गया, इन्वेंट्री मैनेजमेंट हो गया। आप लोग मॉल्स में जाते हैं, बैंक्स में जाते हैं, तो उन सभी जगहों पे हम लोग मिनी कंप्यूटर्स का यूज करते हैं। इसके बाद नेक्स्ट आता है हमारे पास mainframe computer. और mainframe computer यहाँ पे आप देख सकते हैं, यही हमारा mainframe computer.
A very powerful computer which capable of supporting thousands of users simultaneously. ये एक बहुत ही पावरफुल computer होता है इन द कह सकते हैं कि मिनी और माइक्रो computer के मुकाबले mainframe computer जो हमारा ज़्यादा ताकतवर होता है, क्योंकि इसमें थाउजेंड्स ऑफ यूजर को ये एक साथ सपोर्ट करता है कोई भी चीज़ चलाने के लिए। Mainframes are very large and expensive computers with having larger internal storage capacity and high processing speed. Mainframe computers जो होती हैं बहुत ही ज़्यादा बड़े होते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये रूम के बराबर है, ये हमारे जितने बड़े रूम है उतना बड़ा ये computer आपको दिखाई दे रहा है। और ये काफ़ी ज़्यादा महंगे भी होते हैं, इनका इंटरनल स्टोरेज कैपेसिटी भी बहुत ज़्यादा होता है और प्रोसेसिंग स्पीड की बात की जाए तो वो भी बहुत ही ज़्यादा हाई होते हैं। तो यहाँ तक उम्मीद है कि ये सारा चीज़ आप समझ गए होंगे। अब आगे बढ़ते हैं तो नेक्स्ट हमारे पास है It contain powerful data processing system and is capable to process 100 million instruction per second. जो भी हमारे पास mainframe computer होता है इसका डेटा प्रोसेसिंग बहुत ही ज़्यादा पावरफुल होता है। ये 100 मिलियन इंस्ट्रक्शन को एक सेकंड में करने की कैपेबिलिटी रखता है। It is capable to run multiple operating system and mainly used to handle bulk of data and information processing. और इसमें मल्टीपल ऑपरेटिंग सिस्टम एक साथ में रन कर रहे होते हैं और ये हमारे बल्क इंफॉर्मेशन को हैंडल करने का काम करता है। जैसे कि अगर एक बैंक की बात की जाए तो उस बैंक में हम मिनी और माइक्रो का काम चला सकते हैं, लेकिन mainframe computer उसके हेड ब्रांच से जुड़ा होता है, क्योंकि हम एक बैंक में हैं और हमें दूसरे उसी के दूसरे ब्रांच पे जाते हैं तो वहां भी हमारा सारा डिटेल मिल जाता है। तो वो डिटेल मिलने का मेन कारण होता है कि हमारा सारा डेटा जो है वो mainframe computer के हेड ब्रांच में स्टोर करके रखा जाता है, जहां से हर माइक्रो और मिनी computer एक्सेस मांगता है और उस डेटा को लाकर हमारे पास दे देता है, जिससे कि हमें अपना डेटा मिल जाता है। Mainframe की बात की जाए तो mainframe are used in organization that need to process large number of transaction online and required a computer system having massive storage and processing capabilities. Mainframe computer का यूज हम वैसे ऑर्गेनाइजेशन करते हैं जिन्हें large number of transaction online करने होते हैं, साथ ही उनको बहुत ज़्यादा स्टोरेज की ज़रूरत होती है। जैसे कि एक एग्जांपल मैंने आपको बैंक का बताया, दूसरा एग्जांपल उस रेलवे स्टेशन होता है। रेलवे स्टेशन पे आप ऑनलाइन टिकट बुक करा सकते हैं, ऑफलाइन करते हैं, आप एक काउंटर से टिकट लेते हैं और दूसरे पे उसे कैंसिल भी करा सकते हैं, तो वो आपके डेटा को चेक कैसे करता है? तो उन सभी के लिए उसके पास लार्ज स्टोरेज होना चाहिए जो कि mainframe computer प्रोवाइड करता है। Mainframe system is housed in a central location with several user terminal connected to it. Mainframe computer जो होता है ये सेंट्रल लोकेशन में होता है। जैसे एग्जांपल में बात की जाए, ये आपके हो गए यहाँ पे mainframe computer और यहाँ से जुड़े हुए हैं क्लाइंट computer. ये सारे जो ऐसे जुड़े हुए हैं ये सारे क्लाइंट होते हैं और जो कि मेन फ्रेम से कोई भी डेटा को एक्सेस मांगते हैं। तो ये जो बीच वाला आपको दिख रहा है ये हो गया आपका mainframe computer और ये हो गए आपके सारे माइक्रो computer या मिनी computer, और इससे भी हम अपने पर्सनल computer को इस तरीके से जोड़ सकते हैं। तो ये आपका एक फ्लो डायग्राम हो गया कि किस तरीके से हमारा जो है वो computer वर्क करता है।
अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं तो अब हमारा आता है लास्ट, और इसे मैं इरेज कर देता हूँ, नहीं तो आपको दिखाई नहीं देगा। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, much bigger in size and need a large room with closely humidity and temperature. इससे mainframe computer को रखने के लिए एक बहुत ही बड़े रूम की जरूरत होती है और साथ ही ह्यूमिड टेम्परेचर की भी जरूरत होती है, क्योंकि इससे हीट बहुत ज्यादा रिलीज होता है। नेक्स्ट बात की जाए तो I B M, D E C, ये सब कुछ मेजर वेंडर्स हैं mainframe computer के। और एग्जाम्पल में बात की जाए तो मेधा, सैफरी, I B M, D E C, H P, H C L, ये सारे एग्जाम्पल्स हैं mainframe computer के। इसके बाद नेक्स्ट बात करते हैं तो अब है हमारे पास super computer. Super computer इन सभी कंप्यूटर्स के मुकाबले बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली होता है, बहुत ज़्यादा इंस्ट्रक्शन को एक साथ ही एक परफॉर्म करता है, लार्ज कैपेसिटी होती है, लार्ज इसका कॉस्ट भी महंगा होता है। ये जो आपको computer दिखाई दे रहा है यही हमारा super computer है। जितने भी लाइट्स आपको दिख रहे हैं ये छोटे-छोटे बहुत सारे कंप्यूटर्स को मिलाकर बनाया गया और ये एक रूम, ये कह सकते हैं कि एक बड़े से हॉल या फिर एक घर के बराबर है। इसकी बात की जाए तो ये लार्जेस्ट होता है, फास्टेस्ट होता है और मोस्ट एक्सपेंसिव computer है पूरे वर्ल्ड का। नेक्स्ट बात की जाए तो इसका यूज हम करते हैं कॉम्प्लेक्स साइंटिफिक एप्लीकेशन के लिए, यूज प्रोसेसिंग पावर के लिए। They are capable of processing trillions of instruction in a few seconds as it has thousands of processor interconnected. ये trillions of ins-, uh, instruction को एक सेकंड के अंदर परफॉर्म कर देता है क्योंकि इसमें थाउजेंड्स ऑफ प्रोसेसर को हम कनेक्ट करके रखते हैं। नेक्स्ट बात की जाए तो they are special purpose computer that are design to perform some specific task like weather forecasting, scientific simulation. इसका यूज हम लोग करते हैं बहुत सारे स्पेसिफिक वर्क को करने के लिए, जैसे कि मौसम की जानकारी लेनी होती है या फिर साइंटिफिक सिमुलेशन, जो भी मिसाइल लॉन्चिंग होता है, सोलर सिस्टम के बारे में स्टडी की जाती है, सन की स्टडी की जाती है, उन सभी के लिए super computer की जरूरत होती है। नेक्स्ट बात की जाए तो सबसे फर्स्ट super computer जो कि पूरे कंट्री में बना था उसे बनाने वाले थे रॉगर क्रे, जो 1976 में बनाए थे। Example of super computers are CDC Cyber, Cray, IBM Roadrunner, the Titan. और अगर बात की जाए भारत की तो भारत का जो फर्स्ट super computer था परम 8000, जो 1991 में बन के तैयार हुआ था। Param 8000 in 1991 was the first Indian super computer. और यहाँ से हमारा super computer खत्म होता है। और सेकंड जो हमने साइज के बेसिस पे computer का classification किया वो हमारा यहाँ पे खत्म हुआ। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं तो बाई पर्पस, तीसरा कैटेगरी हमने computer का किया था कि पर्पस से हमारे computer कितने तरह के होते हैं। तो अगर पर्पस की बात की जाए तो computer को हम दो कैटेगरी में क्लासीफाई करते हैं। The first is general purpose and second is special purpose computer. चलिए बात करते हैं जनरल पर्पस computer क्या होता है।
The first is general purpose computer is designed to able carry out many different tasks. General purpose computer को डिजाइन किया जाता है बहुत ही डिफरेंट टास्क को करने के लिए, जो आप घरों में अपना computer यूज करते हैं, that is general purpose computer. क्योंकि उस computer का कोई एक स्पेसिफिक पर्पस होता नहीं है, आपको जो काम है वो आप काम कर सकते हैं। आपको स्प्रेडशीट पे वर्क करना है, आपको टैली पे वर्क करना है, आपको पेंटिंग बनाना है, पिक्चर देखना है, उन सभी के लिए हम जनरल पर्पस computer का यूज करते हैं। The instruction needed to perform a task are not wired permanently into the internal memory. इसके इंटरनल मेमोरी में कोई भी इंस्ट्रक्शन परमानेंटली वायर्ड नहीं किया रहता, यानी कि आप एक ही काम उससे नहीं करा सकते कि आप सिंगल कमांड दिया और वो काम कर दिया। आपको जो काम करना है वो बार बार उससे रिपीट कराने के लिए बार बार सारे इंस्ट्रक्शन को देना पड़ेगा। और जैसे ही जनरल computer का एक काम खत्म होता है, इसके इंटरनल मेमोरी में दूसरा काम जो है वो लोड हो जाता है और वो पहले वाले को खो देता है। डेस्कटॉप computer, लैपटॉप्स, ये सब जनरल पर्पस computer के कुछ एग्जांपल्स हैं। General purpose computer can be used to prepare Word document, presentation, manage inventories, print sale reports और एक्सेस द इंटरनेट. इसके बाद बात करते हैं last the special computer. Special computer जो होता है ये एक टेलर सोनली होता है जो कि हमारे रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए बनाया जाता है। जैसे they perform the task for which they are design very efficiently. इसको ऐसे कामों के लिए बनाया जाता है जिसमें कि वो काफी ज्यादा इफिशियंटली होते हैं और वो केवल उसी काम को अच्छे से परफॉर्म कर सकते हैं। The instruction needed to perform particular task are wired permanently to the internal memory so that it can perform the given task on a single command. जो भी इसके अंदर में इंस्ट्रक्शन दिए होते हैं वो परमानेंटली वायर्ड होते हैं और सिंगल कमांड से हम वो सारे काम को करा सकते हैं। जबकि जनरल पर्पस computer में हमें जो भी काम कराना होता है उसके लिए हमें बार बार सारे कमांड को देना पड़ेगा, लेकिन इसमें एक सिंगल कमांड हम देते हैं और सिंगल कमांड के बाद इस computer को पता होता है कि हमें आगे क्या करना है, क्योंकि इसे उस स्पेशल पर्पस के लिए बनाया जाता है। जैसे एग्जांपल में बात करें weather forecasting, air traffic control system, missile guidance, इन सभी के लिए स्पेशल computer बनाए जाते हैं। और इसी के साथ आज का हमारा जो लेक्चर है वो खत्म होता है, जिसमें आज हमने देखा computer के, अ, सारे कौन-कौन से टाइप्स होते हैं। एक बार क्विक रिवीजन हम कर लेते हैं सारे का। और एक बार हमने फिर से देख लेते हैं कि सबसे पहला हमने classification किया तीन बेसिस पे। First is mechanism, second is size and third is basis of purpose. Mechanism के बेसिस पे हमने तीन देखा था, analog computer, digital computer and hybrid computer. ये तीनों हमारे कंप्लीट हो गए। इसके बाद हमने देखा बेसिस ऑफ साइज, जिसमें हमने माइक्रो के बारे में पढ़ा, मिनी के बारे में पढ़ा, mainframe computer, super computer पढ़ा। And the last is basis of purpose, जिसमें हमने जनरल computer और स्पेशल computer कंप्लीट किया। तो ये सारे थे कुछ computer के कैटेगरीज। इसके अलावा भी हम कुछ कैटेगरीज में डिवाइड करते हैं।
तो वो सब हमारे इस बेसिस कैटेगरीज के अंदर में ही आते हैं। जैसे कि कोई आपको पढ़ाता है पर्सनल computer, तो पर्सनल computer हमारे इस माइक्रो computer के अंदर में आ जाएंगे। तो इसी तरीके से छोटे-छोटे और भी कुछ एग्जांपल्स हैं और भी हैं, वो सारे इसी के अंदर में आ जाते हैं। तो आपका जो भी आज का classification था वो कंप्लीट होता है। मिलते हैं अब हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। और एक बार फिर से अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए keep learning and keep enjoy. जय हिंद दोस्तों।